यूटूब ने अपनी पॉलिसी में अपडेट किया है जब तक हम टू-स्टेप वेरिक्वेशन अप्लाई नहीं करते हैं जब तक हम अपना चैनल मोर्टाइजिसन नहीं कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर अप्लाई का बटन ही नहीं आएगा चलिए सीखते हैं कि हमें टू- उत्ताइबुर्णिय करें करन आय। तो गाइज आपको सबसे पहले क्या करना आन अप्ना ख्रॉम ब्राउजर ऑपन कर लेना है जब आप अपना ख्रॉम ब्राउजर ऑपन कर लिए इसमें आपको को YouTube सर्च करना है जब आपका YouTube ओपन हो जाएगा तो आपको यहहां पर 3 çek जब आपका ये पेज पूरा उपन हो जाएगा तो आपको क्या करना है अपने चैनल पर यहां पर करना है क्लिक यह जो चैनल का लोगो है उस पर आपको करना है क्लिक जब आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो आपको अपने चैनल पर जाना है यूर चैनल पर क्लिक करना है जब आप अपने चैनल पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ये इंटरफेस दिखाई देगा तो आपको कॉस्टोमाईज चैनल पर करना है क्लिक जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा आपको यहाँ पर कौने पर दिख रहा होगा Monotisens का उप्षन आपको इस पर करना है क्लिक जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर उप्षन आरा Two Step Verification पहले यहाँ पर रिक्वाइड थे 1000 सस्क्राइबर वो 4000 गंटे का वोश टाइम अब यहाँ पर जीरो एक्टिव कॉम्टि गरने श्टाइक है और दूसरा है Two Step Verification जो की हमें करना बहुत ही जरूरी है नहीं तो यहाँ पर उप्षन ही नहीं है अप्लाई करने का हम अपना चलन अप्लाई करने के लिए भेज भी नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर उप्षन ही नहीं है तो हमें Turn On पर कर देना है क्लिक जब आप Turn On पर क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर Continue पर करना है क्लिक क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी जो है Email ID का जो Password है वो यहाँ पर डालना है जब आप अपने हाँ पर Password फिल कर देंगे उसके बाद आपको कर देना है Next जब आप इसको Next कर देंगे तो आपके सामने एक Page Open होगा तो आपको यहाँ पर Continue पर क्लिक कर देना है यहाँ पर आपको अपना वो नंबर डालना है जो Phone में Active हो क्योंकि उस पर एक OTP आएगा वो आपको OTP यहाँ पर फिल करना है आपको जो OTP आएगा वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि Phone Call पर वो OTP यह टेक्स मैजिस पर आए तो मैंने Text मैजिस पर यहाँ पर क्लिक कर दिया है और कर देते हैं Sand पर Apply Sand पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक OTP आएगा आपके नंबर पर एक OTP आएगा वो OTP आपको उसमें डाल देना है OTP डालकर वह OTP डालकर आपको Next पर क्लिक कर देना है आपको कर देना है turn on पे click तो इस तरह से आप अपना account verify कर सकते हैं धन्यवाद तो इस तरह से आपको अपना चलना है verify कर लेना है मैं आशा करता हूँ यह वीडियो आपको समझने आगी होगी अगर वीडियो समझ हाई है अग पसंद देए तो लाइक करें शेर करें धन्यवाद